हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Trusthi ka kitchen's में। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से आप अपने बालों की ग्रोथ को कैसे लंबे कर सकते हो और कैसे बढ़ा सकते हो और बहुत ही अच्छे तरीके से अपने बालों की ग्रोथ कर सकते हो, तो वो मैं बताऊंगी। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो ये रेमेडी आप ट्राई कर सकते हो। रेमेडी बहुत ही इजी रहने वाली है और आपको यूज़फुल भी लगेगी, क्योंकि फ्रेंड्स ये रेमेडी सही में बहुत ही अच्छा काम करती है आपके बालों पर और आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाएगी और साथ ही में आपके बालों को घना और मजबूत करेगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लेंगे प्याज, अदरक और मुल्तानी मिट्टी। हाँ, आज की वीडियो में हम इन तीन चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे और आप इस रेमेडी को एक बार लगाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आपके बालों में जो भी प्रॉब्लम होगी वो सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपके बालों में डैंड्रफ है तो वो भी चला जाएगा। तो यहाँ फ्रेंड्स सबसे पहले हम ले लेते हैं अदरक और साथ ही में लेंगे हम प्याज। प्याज आपको रेड छिलके का लेना है। तो यहाँ पर देखिए आपको इस तरीके से प्याज लेना है। जो वाइट छिलका होता है वो वाला प्याज का इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि इसके अंदर जो रस होता है ना वो हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम प्याज को छील लेते हैं और छीलने के बाद हम इन दोनों चीज़ों का करेंगे कद्दूकस। आप चाहे तो इसको मिक्सी के अंदर भी पीस सकते हो, चाहे तो आप कद्दूकस भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स प्याज का जो रस होता है हमारे बालों में हम लगाते हैं ना, तो जो हमारे बाल टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं या फिर हमारे जड़ से बाल निकल रहे हैं, तो उन सब का सॉल्यूशन इस प्याज के रस में होता है। और जो अदरक का रस होता है वही हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। अदरक के रस से हमारे जो बालों में रेशे होते हैं या फिर कोई इन्फेक्शन होता है तो वो सब सही कर देता है, साथ में बालों को मजबूत करता है। अदरक का छोटा टुकड़ा हम तोड़ लेते हैं। अब हम लेते हैं कद्दूकस। तो फ्रेंड्स हम कद्दूकस कर लेते हैं प्याज का। सबसे पहले हम प्याज का कद्दूकस करेंगे और उसके बाद हम अदरक का कद्दूकस करेंगे। आजकल देखा जाता है फ्रेंड्स कि बालों में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है झड़ने की और टूटने की, या फिर बाल हमारे जड़ से ही निकल जा रहे हैं, क्योंकि हमारा पानी खान पान सब ऐसा ही होता जा रहा है और हम करते हैं महंगे प्रोडक्ट का इस्तेमाल, जिससे क्या होता है हमारे बाल और ज़्यादा डैमेज होते जा रहे हैं। इससे अच्छा फ्रेंड्स हमें जहाँ तक हो घरेलू नेचुरल ट्रीटमेंट करना चाहिए अपने बालों पर। इनका रिज़ल्ट थोड़ा लेट मिलता है, पर जो रिज़ल्ट मिलता है वो हमारे बालों को बहुत ही अच्छा फ़ायदा पहुंचाता है। हमारे बालों में नेचुरली बाल लॉन्ग होते हैं, घने होते हैं और मजबूत होते हैं।
तो फ्रेंड्स, हमें इस तरीके से प्याज और जो ये अदरक है तो इस तरीके से हमें कद्दूकस कर लेना है। और कद्दूकस करने के बाद फ्रेंड्स हम अब लेंगे एक कटोरी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमें कटोरी ले लेते हैं। कटोरी के ऊपर हम एक कपड़ा रखेंगे और कपड़े से छन लेते हैं, क्योंकि इससे जो प्याज और अदरक का जो रस होता है वो बहुत ही अच्छे से और फिनिशिंग के साथ निकल जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसका पेस्ट रख दिया है अदरक और प्याज का, और अब हम इसके कपड़े से एक पोटली जैसा बनाकर निचोड़ लेते हैं। तो जैसे ही फ्रेंड्स हम निचोड़ेंगे तो बहुत ही अच्छा इसका जो प्याज और अदरक का रस होता है बहुत ही फिनिशिंग के साथ निकल कर तैयार हो जाता है। तो ये फ्रेंड्स जो हम रेमेडी आज बिल्कुल नेचुरल तरीके से बना रही हैं और इसका बिल्कुल परफेक्ट आपको रिजल्ट मिलेगा, बहुत ही अच्छा और बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। आप ट्राई करके ज़रूर देखिए फ्रेंड्स। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसका जितना भी रस है हमें इस तरीके से निचोड़ कर निकाल लेना है और उसके बाद हम इस कटोरी के अंदर डालेंगे मुल्तानी मिट्टी। तो मुल्तानी मिट्टी फ्रेंड्स मैंने पाउडर बनाकर डिब्बे के अंदर भर लिया है। अगर आपके पास वो पत्थर जैसी है तो उसको कूट कर बिल्कुल महीन पाउडर बना लीजिए और उसके बाद आप छन कर इस रेमेडी के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ आधी चम्मच मुल्तानी मिट्टी ली है और इस मुल्तानी मिट्टी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इसके अंदर। तो फ्रेंड्स मुल्तानी मिट्टी से हम जब बाल धोते हैं तो हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम हो जाते हैं। साथ ही में हमारे बालों में जो डेंड्रफ होता है वो निकल जाता है और हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा मजबूत बन जाते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको इस तरीके से इसको मिला लेना है और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाता है तो उसके बाद हमें शैम्पू डालना है। तो यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स शैम्पू इसके अंदर डाल दिया है और अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इससे हमारे बालों को वॉश करना है। जब भी हम बालों को धोते हैं तो हमें इस रेमेडी का इस्तेमाल करना है। तो फ्रेंड्स आप इसको कंटिन्यू करोगे तो आपके बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे हो जाएंगे, आपके बाल ग्रो करने लग जाएंगे और साथ ही में बहुत ही ज़्यादा मजबूत होंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.